नमस्ते दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? कल के मार्केट के एनालिसिस कर लेते हैं। पहले ना कमेंट में आज वाला मार्केट के एनालिसिस बताना कितना परफेक्ट था। देखो, हमने आपको कल भी बोला था और आज भी बोला है कि पच्चीस हजार पचास का है ना, कल भी मैंने आपको ये बोला था कि twenty thousand twenty five thousand fifty का एक जोन है। मार्केट अगर फ्लैट टू गैप अप भी खुलेगा तो आपको एक राउंड ऑफ सेलिंग यहां पर देखने को मिलेगी और एक राउंड ऑफ सेलिंग आपको यहां पर दिखा था। जब आज आप मेरे ट्रेडिंग वाली वीडियो देखोगे तो उस वीडियो में भी देखोगे सबसे पहला जो ट्रेड हमने प्लान किया था वो पुट का किया था। चूंकि आजकल मैं सो के थोड़ा लेट से उठता हूं, मुझे कोई रिग्रेट नहीं है क्योंकि मैं अपना मार्केट, इंडियन मार्केट देख चुका हूं और आप भी इंडियन मार्केट देख रहे होगे कि जो पहले मार्केट के अंदर मूवमेंट होता था ओपनिंग का, वो मूवमेंट खत्म ही हो गया है। मतलब आप 10 बजे, 10:30 बजे, 11 बजे भी उठ के आ रहे हो तो आपको पैसा बन जा रहा है। तो आज हम लोगों ने 96,000 के आसपास बनाया है, 5-6 लाख का वहां पर कैपिटल जो हमारा डिप्लॉय था। अब समस्या इस बात की है कि कल का एनालिसिस किस तरीके से करें, क्योंकि मार्केट तो अगेन वहां पर double bottom pattern, double pattern या एम पैटर्न मान लो, डबल बॉटम कह लो या एम पैटर्न बोल दो, वो बना लिया। तो क्या कल मार्केट बियरिश रह सकता है या बुलिश रह सकता है, इसके बारे में थोड़ी सी एनालिसिस हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो देखो, सिंपल सा बात मैं आपको बता रहा हूं कि मार्केट ना अभी डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि भैया हम क्या चीज सुने। हम पावेल भाई साहब का पॉजिटिव न्यूज सुने, हम वार का न्यूज सुने, हम स्टॉक की अर्निंग का न्यूज सुने, हम अनएम्प्लॉयमेंट का न्यूज सुने, हम करें तो क्या करें। इस वजह से आप देखोगे मार्केट बार बार मार्केट अपने आप को ऊपर ले जा रहा है, नीचे आ रहा है, ऊपर ले जा रहा है, नीचे आ रहा है। बट एज अ ट्रेडर हमें क्या करना है, इसी ऊपर नीचे के बीच में अपनी छोटी सी प्रोबेबिलिटी लगाकर पैसा कमाना है। बुल मार्केट और बियर मार्केट में पैसा बनाना बहुत इजी होता है ना, कोई भी आया कहीं पर भी घुस गया, पैसा बन गया। ऐसे मार्केट में अगर आप पैसा कमा रहे हैं ना मेरे भाई, तो मेरी तरफ से आपको सैल्यूट है। और अगर आप लॉस कर रहे हैं मेरे भाई, तो भी अपने आप को निराश मत होने देना, क्योंकि <laughs> बड़े बड़े लोग ऐसे मार्केट में पैसा नहीं बना रहे हैं। ठीक है, आप मेरा 4 दिन का रिपोर्ट उठाकर देखो, 2 दिन लॉस, 2 दिन पैसा, 20,000 20,000, आज थोड़ा ज्यादा पैसा बना है। तो अगर आप 5 दिन में देखोगे तो मैं आपको रिस्क रिवार्ड समझाता हूं। 20,000 का प्रॉफिट, 20,000 का प्रॉफिट, 20,000 का लॉस, 20,000 का लॉस, ये तो जीरो हो गया। आज जो 96,000 बना हुआ है, सिर्फ यही प्रॉफिट बना हुआ है। अगर आप लोग देखते होगे लाइव स्कैल्पिंग का डेली, तो मैं डालता हूं, बट प्रॉफिट लॉस मैटर नहीं करता। मैटर ये करता, देख रहे हो कि मार्केट को, मेरे पास तो कैपिटल है, फिर भी मार्केट में होल्ड करने की क्षमता मेरे अंदर नहीं है। जिस तरीके से मार्केट अपना रूपरेखा बनाया हुआ है, डर लग रहा है मार्केट के अंदर। तो अगर आपको डर लग रहा है ना, तो घबराने वाली बात नहीं है, मस्त रहो, चिल रहो। मार्केट आज नहीं तो कल सुधरेगा। आप टिके रहोगे मार्केट में तो बहुत पैसा बना लोगे। अब कल के मार्केट की थोड़ी सी एनालिसिस कर लेते हैं। कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, पहले डेटा देख लेते हैं ना। डेटा भी शायद अपडेट तो नहीं हुआ होगा, 8 बजे के बाद ही होगा। देखते हैं आया है कि नहीं।
नहीं छब्बीस का है, ये भी छब्बीस का। तो अभी डेटा अपने पास आया नहीं आज का, आज की एक्टिविटी हुई अभी आया नहीं है डेटा, आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, बट ओवरऑल डेटा हम लोग यहाँ से भी देख सकते हैं। तो bank Nifty neutral to bullish है, निफ्टी जो है वो आपका न्यूट्रल हो गया है, फिन निफ्टी अपना जो है वो न्यूट्रल टू बुलिश है, और मिड कैप निफ्टी अपना जो है बियरिश टू न्यूट्रल है। ठीक है, एक बार हम लोग वाई एनालिसिस भी कर लेते हैं, पूरे दिन का करूंगा मैं, एक एक घंटे का नहीं। तो बैंक निफ्टी की बात करें तो कल के लिए सबसे ज्यादा पोजीशन किस साइड बना हुआ है? पुट को शॉर्ट करने वाले लोग ने अपना शॉर्ट कवरिंग किया, लॉन्ग अनवाइंडिंग हुआ, शॉर्ट बिल्डअप है, लॉन्ग बिल्डअप है, शॉर्ट बिल्डअप। तो ओवरऑल आज के दिन में मार्केट के अंदर सेलिंग ज्यादा हुई है एज कंपेयर टू बाइंग। भले आपको बड़े बड़े चार्ट देखने में मिल रहे हों, बट अगर आप डेटा देखोगे तो आपको डेटा समझ में आ जाएगा। और ऐसे भी अगर हम लोग देख लें तो इक्यावन हजार बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, और नहीं ये है ना पुट की आई है, मैं उल्टा बता रहा हूं आपको। इक्यावन हजार बहुत बड़ा सपोर्ट है और इक्यावन हजार पांच सौ बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। तो अभी आप ऐसे सोचो कि ये एक रेजिस्टेंस है और ये एक सपोर्ट है, ठीक है। ये तो आपको समझ में आ गया कि मार्केट इत, इतने से ज्यादा रेंज में चलेगा ही नहीं, है ना। ये आपको समझ में आ गया। कल एक्सपायरी, मैं साड़ी का किनारा बना रहा हूं, एक गेम है, आप लोग अगर स्कूल में पढ़े होंगे तो ऐसे साड़ी का किनारा बनाया जाता था। तो आपको इतना समझ में आ रहा है कि मार्केट इस रेंज में रह सकता है। अब हमें क्या करना है, अगर हम ट्रेंड लाइन के रिस्पेक्टिव में बात करें तो अगर मार्केट 51,100 के नीचे ब्रेक करता है तो फिर हमें 50,998 का टारगेट यहां पर देखने को मिल सकता है। और अगर मार्केट इतना तेज अप्रोच करेगा तो यहाँ पर जो लोग बाई करके बैठे हैं वो भी बहुत तेज भागेंगे, तो 50,800 के भी लेवल तक हम लोग कल को टच कर सकते हैं अगर 51,100 का लेवल ब्रीच होता है तो। तो मान लो कि अगर हमें प्ले करना है निगेटिव साइड में, तो निगेटिव साइड में प्ले कैसे कर सकते हो? या तो मार्केट फ्लैट खुले, गैप अप खुले और इक्यावन चार सौ के नीचे रहे, जो आज का हाई है, इक्यावन चार सौ के नीचे अगर मार्केट है तो देखो सेलिंग जरूर आएगी। बात समझिए, बहुत बड़ा गैप अप आ गया तो कोई नहीं बचा सकता आपको, तब आप देखते रहो कोई आपको नहीं बचा सकता। तब अगर इक्यावन चार सौ बीस, चार सौ पंद्रह के ऊपर रहा तो इक्यावन पांच सौ और इक्यावन छह सौ, इक्यावन सात सौ, ये तीनों मार्केट कल के दिन टच कर सकता है, क्योंकि कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है। तो जिधर का दीवार टूटेगा उधर मार्केट बहुत तेज भागेगा। अब दीवार टूटने का मतलब क्या है कि इक्यावन पांच सौ आप देख रहे हो बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस है। अब मार्केट खुला और तगड़ा वॉल्यूम कैंडल यहां बनने लगा तो इसको ब्रेक कर देगा। ब्रेक करने में शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर होगा तो इक्यावन छह सौ, इक्यावन सात सौ भी लेवल आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर मान लो market flat to gap down खुले तो क्या करना है, flat to gap down case में इक्यावन चार सौ का रेजिस्टेंस बना के, इक्यावन चार सौ का अपना एसएल बना के यहाँ पर मस्त वाला सेलिंग कर देना है, ठीक है। तो कल का दिन ये है मेरा कि अगर फ्लैट टू थोड़ा गैप डाउन खुलेगा, बहुत बड़ा गैप डाउन नहीं, बहुत बड़ा गैप डाउन का मतलब क्या हो गया, इक्यावन हजार के नीचे खुल गया तो फिर वहां से बाइंग आ सकता है, यहाँ पे सपोर्ट देख के लोग खरीदना शुरू कर देंगे। ऐसे नहीं काम होता है, काम ऐसे होगा फ्लैट तो थोड़ा गैप डाउन पचास, सौ, सत्तर, एक सौ, डेढ़ सौ पॉइंट। अब ऐसा नहीं कि इक्यावन तीन सौ से सीधे पचास हजार खुल जाए, इक्यावन हजार खुल जाए, नहीं, बहुत बड़ा गैप अप भी नहीं कि भैया इक्यावन चार सौ पचास, इक्यावन पांच सौ के ऊपर एक खुल रहा है मार्केट, तब मजा नहीं आएगा। मजा हमेशा याद रखिए, अगर मार्केट के अंदर आपको पैसा कमाना है तो मनाया करिए कि market flat to normal gap up gap down खुले, तब जो प्रीवियस चार्ट देखकर लोग जाते हैं, जो डेटा रहता है एफ I D I का, जो क्लाइंट डेटा रहता है, उसके बेसिस पर काम हो जाता है। तो मेरा भी यही मानना है कि कल <clears throat> अगर फ्लैट खुलता है और फ्लैट टू थोड़ा गैप डाउन खुले तो एक सेल साइड का पोजीशन बनाना आप लोग। और ट्रेंड लाइन ब्रेक करने पर मान लो अगर सो के मैं देर में उठा, <laughs> अब डिपेंड करता है कि मैं किस टाइम ट्रेड कर रहा हूं, क्योंकि मैंने आपको समझा दिया क्यों टाइम इंटरवल जरूरी है ट्रेडिंग में। अब मान लो मैं ग्यारह बजे सो के उठ रहा हूं तो मैं ये ट्रेंड लाइन फ्रेंड लाइन देखकर ट्रेड करूंगा। अगर मान लो नौ पंद्रह पर इस स्क्रीन पे बैठ गया, फ्लैट खुला, थोड़ा गैप अप खुला, इक्यावन चार सौ का ऐसा लगा के सेल कर दूंगा। लॉन्ग तभी करूंगा जब इक्यावन चार सौ पचास, चार सौ तीस, चार सौ साठ, चार सौ पचपन इसके ऊपर होल्ड करते हुए दिखाई देगा। ऐसे स्ट्रक्चर देगा ना तो पक्का इसको ये ब्रेकआउट करेगा, फिर नीचे नहीं आ पाएगा, ठीक है। और ऐसा कोई न्यूज नहीं है, एनवीडिया का वही रिजल्ट आने वाला है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेना आप लोग, उसको थोड़ा सा देख लेना कि एनवीडिया का रिजल्ट कैसा आ रहा है। अगर रिजल्ट बहुत पॉजिटिव आ जाएगा तो कल सुबह ये गिफ्ट निफ्टी अभी देखने का कोई मतलब नहीं है, ना तो ग्लोबल मार्केट देखने का मतलब है, क्योंकि अगर जान लो आ गया रिजल्ट अच्छा तो कल IT sector थोड़ा बूम करेंगे, लेकिन IT sector boom करेगा तो कल खाली बैंक निफ्टी में ही ट्रेड अपन प्लान करेंगे, थोड़ा आईटीएम कर लेंगे, दो सौ ढाई सौ रुपये वाले का प्रीमियम कर लेंगे। अगर ठीक ठाक रिजल्ट आया, बैलेंस्ड रिजल्ट आया, उतना निफ्टी रिएक्ट नहीं किया तो हमारा काम ऐसे ही बन जाएगा, ठीक है। और अभी ऐसा कोई न्यूज मुझे तो दिख नहीं रहा है। बाकी आप सब लोग स्कैल्पिंग कोर्स से सीख समझ रहे होगे। अगर स्कैल्पिंग कोर्स अभी तक नहीं ज्वाइन किया है, नीचे धन और एंजल दोनों का लिंक है, किसी एक में अकाउंट ओपन करके पहला ट्रेड हमें हमारे ईमेल आईडी पर भेज दीजिए। ईमेल आईडी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आपको scalping course free of cost मिल जाएगा। Thank you, have a great day, enjoy your day.